नमस्कार, स्वागत है आपका Jan Sandesh Times में। मैं हूं किरण। उत्तर प्रदेश के शामली में दबंगों ने भाजपा नेता के घर पर हमला बोल दिया। हमले में भाजपा नेता का पिता गंभीर रूप से घायल हो गया। भाजपा नेता ने दबंगों पर आरोप लगाते हुए अपने पिता का मेडिकल परीक्षण कराने के बाद थाने पर तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की है। पुलिस ने मेडिकल परीक्षण कराने के बाद हमलावरों की तलाश शुरू कर दी है। दरअसल पूरा मामला जनपद शामली के कांधला क्षेत्र के गांव डुंडू खेड़ा का है, जहां पर भाजपा नेता भूपेंद्र शर्मा ने बताया कि गांव के ही कई युवक शराब पीकर उनके घर के पास उत्पात मचा रहे थे। आरोप है कि जब उनके पिता ऋषिपाल ने शराबी युवकों को समझाने का प्रयास किया तो आरोपियों ने गाली गलौज शुरू कर दी। गाली गलौज का विरोध करने पर आरोपियों के परिजनों ने भी लाठी डंडों से उनके घर पर हमला बोल दिया, जिसमें उनका पिता ऋषिपाल गंभीर रूप से घायल हो गया। पीड़ित ने मामले की सूचना डायल 112 पुलिस को दी। सूचना पर पहुंची 112 पुलिस ने घायल को कांधला कस्बे के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में उपचार के लिए भर्ती कराया। चिकित्सकों ने घायल को प्राथमिक उपचार देने के बाद गंभीर हालत देखते हुए जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया है। भाजपा नेता ने गांव के ही दर्जनों लोगों पर घर पर जानलेवा हमला करने का आरोप लगाते हुए तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की है। पुलिस ने इसकी जांच पड़ताल भी शुरू कर दी है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भूपेंद्र शर्मा है, मैं भारतीय जनता पार्टी का जिला उपाध्यक्ष हूँ।
जी आपके पिताजी घायल हैं, अस्पताल आए हैं, क्या मामला है?
मामला ये है कि पड़ोस में ही कुछ लड़के जो है हमेशा जो है शराब पी के जो है हमारे साथ गाली गलौज कर बाहर गाली गलौज कर रहे थे। उन्हें मना कर, किया गया तो उन्होंने जो है हमें मारने की कोशिश करी, पूरे हमारी औरतों को पीटा, हमारी जो है क्या नाम बच्चे थे उनको भी पीटा, हमारे पिताजी को जो है जान से मारने की नीयत करी है, बड़ी मुश्किल से बच पाए, हमारे किवाड़ तोड़ दिए। अब हम उस गांव में अगर वो लोग, क्योंकि दबंग टाइप के लोग हैं, पूरा पूरा गांव एक है और हमारे तीन घर हैं वहाँ ब्राह्मणों के, और तीनों घर को जो है कब्जा करना चाहते हैं। हम अब उस, उस गांव में हमने नियम बना लिया है, हमारा तो भगवान करेगा जो कुछ करेगा। और आज हमें ये भी पता चल गया कि सरकार में भी कोई कोई सुनवाई हमारी नहीं हो रही है। और
अच्छा भूपेंद्र जी, ये मामला कौन से गांव का है?
डुंडू खेड़ा गाँव का है। और अब जो है हम उस गाँव में रहेंगे नहीं।
अच्छा, हमला करने वाले कौन कौन लोग थे?
हमला करने वाले जो है गुर्जर समुदाय से ही हैं।
कौन, क्या नाम है उनके?
उनका नाम जो है संदीप, वो क्या नाम संदीप है, मोहित है। कई लोग कुछ पहचाने कुछ नहीं पहचाने। रात में इतने लोग आए थे मारने के लिए कि सबके सब जो है बुरी तरीके से ये था कि इनके इन्हें जो है इनकी औरतों को भी उठा लो, ये भी उठा लो, इस तरह के जो है मामले उन लोगों के थे।
अच्छा, हमला हमला जो हुआ वो आपके घर पर हुआ है?
घर पे हुआ जी, मैं तो आराम से, हम तो बात कर रहे थे पार्टी का, क्योंकि कल, कल माननीय अपने अशोक कटारे जी का कार्यक्रम था, मैं उस कार्यक्रम लगाने के लिए ऊपर व्यस्त था, फ़ोन पर बात चल रही थी और अचानक नीचे जो है एकदम से हा हल्ला हुआ। तो तब मैं जब जाके देखा देखा मेरे पिताजी भी जो है बुरी तरह से, से काट कर डाल रखे हैं और मेरे घर पे ही हमला हुआ है।
आपने थाने में तहरीर दे दी?
अभी तहरीर दे दी है और आगे जो पुलिस क्या कार्रवाई करती है ये।
अब वो जाने। लेकिन हाँ ये है कि निश्चित हम हम हमारे जान को वहाँ खतरा बना हुआ है और वो लोग अब हमें गांव में नहीं छोड़ देंगे।
अच्छा आप दबंगों के डर से आप गांव छोड़ दें?
बिल्कुल छोड़ देंगे। नहीं तो गांव रहा ही नहीं जो रहने लायक। उन लोगों को हमने एक मिनट नहीं बिल्कुल वो लगते वो लोग सोचते हैं कि हम इनके मकान पर कब्जा कर लें, किसी तरह पीटते वो झगड़ा भी मार पिटाई भी हम इस, इसीलिए किए कि किसी तरह यहाँ से गांव में से निकल जाए और ये हमारा जो है एक, एक क्षेत्र यहाँ हम रहें, ये लोग यहाँ ना रह पाएँ।
दो तीन बाकी तो इसके।
जी।
अपने शहर की तमाम अपडेट्स से रूबरू रहने के लिए आप बने रहिए Jan Sandesh Times के साथ।